बखित आटे का हलवा, बखित आटे का हलवा बनाने के लिए हमने ये दो कप में आता लिया है, कि ये 120 ml का कप है, इसी कप से हमने सारा चीछ का मेजर्मेंट किया है इससे दो कप हम आता लिया है इसी से हम एक कप रिफाइन ओयल लिये हैं ये चार काजू को हमने तोड़ लिया है चीनी को भी हमने इसी से मेजर्मेंट किया है ये 120 मिल का कप है इसी कप से एक कप हम चीनी किया है एक गलास पानी लिया है हम इस कप से तेड़ कप पानी है ये अब हम हलवा स्टार्ट करते हैं बनाना एक हम कड़ाई लेंगे इसे गरम कर लेते हैं कड़ाई हमारा गरम हो गया है अब इसमें हम रिफाइन ओइल डालेंगे अगर आप घी में बनाना चाहते हैं तो रिफाइन ओइल को स्किप कर दें और घी डालें ओइल हमारा गरम हो गया है अब इसमें आटा हम डालेंगे चला लें इसे यह देखिए हमने अच्छे से मिला लिया है अब इसे गोल्डेन ब्राउन तक एकड़म प्राई कर लें अच्छे से मतलब अब ऐसे एकड़म दबा दबा के प्राई कर लें इसे अच्छे से क्या से उसमें कोई लंक्स ना रहा है तीन मिनट हो गया है देखिए धीरी धीरे हमारे गोल्डन ब्राउन हो रहा है अटा और इसे पांच मिनट तक गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं इसे मीडियम फ्लेम पे गोल्डेन ब्राउं कर लें ये देखिए पांच मिनट ठोग गया है एकदम आटा गोल्डेन ब्राउं होके हैं अब गैस को एकदम लो कर देंगे और इसमें चीनी डालेंगे पहले चला ले इसे अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे पहले आधर ग्लास हम पानी डाल देते हैं अब चला लेंगे अची और इसमें हम पानी आधर ग्लास डालेंगे अब इसमें हमें एक चमच बटर ढालेंगे चोटा चमच से हम एक चमच बटर डालेंगे कर देंगे हल्वा इतना गरम है कि बटर मिल्ट हो जाएगा बटर हमारे अच्छे से मिल्ट हो गया है अब इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे यह देखिए थोड़ा सबी बर्तन में कहीं भी कुछ नहीं लगा है इतना अच्छा से बन के तयार हो गया है हल्वा अब इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं यह देखिए अब हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं यह देखिए अब हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं यह देखिए अब हमने सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है अब इस पे हम यो पाजू ते वो डाल यह देखिए हमने सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है अच्छा लग रहा ना देखने में कितना यह देखिए एक दम चम्मच में भी कहीं से नहीं लग रहा है अगर हमारे आटा का हल्वा पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक करें सिस्क्राइब करें बैल आइकन का बटन दबाना ना भूलें